तो इस्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्लास 10 जो आपकी इंग्लिस है चार मार्च को पेपर है उसके लिए इंग्लिस का फ्रंट पे जो सामने का ये रहता है ना अनुक्रमांक सब्दों में उसका दविसाय पर इक्छा दिन पर इक् कापी चे कही ना हो वहाँ पर आपको रूर्लम्बर और पर चाहां तो एसे बहुत शाए नहीं मैं इतना समझाओ और आपको एक एक ट्रिक बताऊंगा कि कहां से क्या चीज़े करनी है इसमें पूरा फ्रेंट पेज आपके सामने मैं भर के दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आपको फ्रेंट पेज भरना है हाई इसकूल पर इच्छा उत्तर प्रेश ठीक ऐसे आपके सामने कॉपी रहेग देख सकते हो सबसे पहले यहां पर कुछ निर्देश आपको दिए गया है अब इन निर्देशों को पढ़ना है जैसे दिया गया है कि परिक्षार्थी उत्तर पुस्तिका कि किसी भी भाग में अपना नाम ना लिखे यह सब में लिखा रहता है कि कोई भी इस्टूरेंट ह दो दो दोJean गया है वह उत्तर पुस्तिका में मतलब जो पी है उसमें कहीं भी अपना नाम नहीं लिख सकता है और बहुत सा है बच्चे गलती कर जाते हैं कहीं लेटर लिख रहे हैं कहीं अपना नाम लिखती लाष्म में लिखना रहता रहता है उसम чис, य यहां पर नाम नहीं लिखा जाता है इस तरीके से है यहां पर नाम मत लिखो यहां पर यहां पर प्राइक चार्ति का अनुक्रमांक लिखना है तो कोई भी एक्जामपल ले लेते हैं जैसे फॉर टू फाइफ इतना हमने ले लिया है कि यह किसी का भी रूलंबर हो सकता है है वैसे किसी का होगा ने कि यहां पर लिखा गया है यहां पर लिखा गया है इसको मैं थोड़ा से जोंग करता हूं आपको और अच्छे दिखने लगेगा न यह देखो रूख तो और जोंग करना हां अब सभी आपको दिख रहा होगा तो बढ़िया से मैं चाहरा हूं कि एकदम अच्छे से आपको समझो कहीं पर कोई भी गलती नहीं करनी है जैसे य दो लिखते हैं फिर टू लिखा है तो कॉमा देखो कॉमा लगाते जाना प्रश रिखना डूओ फिर कॉमा लगा फाइफ सिक्स वन ड्लिको फाइफ प्पिर इस देखो इस तरीके से बढ़ना है अब यह नहीं करते जाना है यहां पर लिख देना है इंगलिस लिखते हैं अब देखो यह हमारा इंगलिस का पेपर इसलिए पूरा इंगलिस में ही भरना है चाहो तो हिंदी में भर सकते कोई दिक्कत नहीं है लेकिन इंगलिस में भरोगे तो क्या होगा एक्जाम को लगेगा कि भाई यह जो बच्चा है वह थोड़ा पढ़ने वाला है क्योंकि वह शुरू में तो आपकी यह कॉपी देखेगा और अगर यह कॉपी इंगलिस के पेपर में लिख्यों ही मिलेगी तो वह सोचि하겠습니다 पढ़ने वाला है और अगर उसको थोड़ा बहुत ऐसे भले आप पढ़ने वाले स्ट्टिएं लेकिन जो दिमाग में बैट जा आएगा न कि सायख हो सकता है या उत्णा ना पढ़ना जानता है फिर कुछ भी चीजे बैट सकती है अब देखो इसके बाद प्रस्न पत्र प्रस्न पत्र में क्या लिखना है प्रस्न में लिखना है only question paper प्रस्न पत्र मतलब होता है question paper बोली कुष्च पर फीर आता है प्रस्ण पत्र पर अंकिस संकेतांग यह जो यहां पर संकेतांग दिया गया है 817DK लिखा है न यह भरना है ध्यान रखना यह भरना है जैसे यहां पर आपको आना है अपनी कॉपी में यहां पर जो पूछा गया है 817 इसे बहरो 817 बेकर में DK तो इस बहरो डी और यहां पर के इस तरह से भर देना है 870 डीके अब देखो इतना कुछ करने के बाद अब क्या भरना है इतना चीज यहां पर डाल देते हैं डेट यहाँ पर डाल देते हैं जैसे परिक्षा का दिन है यहां पर आपको मंडे को है मालों परिक्षा नदी치를 ग्माली परिक्षा यह दिन परिक्षा कि टेति वह दो नहीं है आपको बता दूंG तद नहीं होजी और आप चाहते हूं कि कुछ भी ऐसे चीज़े नहीं है जिसको पढ़के आप बहुत अच्छे नंबर लेकर आओ आपको क्या करना है जो कोर्स मैं बनाए हूँ पांच रुपए कथा लेकि उसकी प्राइस अभी कितनी है प्राइस तो हुआनली और लिक्षफ और वहां से क्लिक करके अभी अब करिक्ष्य ही तो खबर मांच 10lier कि इतना लласт進द फिर यादए पाली फॉर समट किस मेटिग परिक्षा है किस मेटिग अपका एंद्टीले जाता है जिसमेटिंग में रहता है यहां पर रहता है English अब इतना करने के बाद पिर आतें केंद्र का नाम केंद्र का नाम में जहां पर आपका सेंटर गया हो मालो जी आइसी इंटर कॉलेज में गया है मैं एक एक्जामपल ले रहा हूं तो ऐसे लिख दो जी आइसे आपको जो लिखना है जो भरना है न ऐसे भरना और ऐसे भरने के नंबर मिलेंगे आपको नंबर का मतलब यह कि एक्जामपल लगेगा कि जो बच्चा पढ़ने वाला है और उसने भरा है अच्छे से और अगर आपने अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं की है तो मोबाइल पर इसकूल चैनल पर इ वीडियो में इतना ही अब मिलेंगे हम आपसे और किसी निष्ट वीडियो में